मैं Astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, आज के विषय में हम विस्तृत जानकारी लेंगे कि जिन व्यक्तियों का जन्मपत्री के अंदर शनि नवम भाव में बैठे हैं, यानी नाइन्थ हाउस में बैठे हैं, तो उनका क्या रिजल्ट मिलने वाला है। यानी जब जब आपके जीवन में शनि का प्रभाव बढ़ेगा तो आपको क्या इफेक्ट आएगा, क्या पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा। देखिए दर्शकों, शनि जो होते हैं ना, वो जहाँ बैठते हैं उसके साथ साथ कम से कम तीन जगह और देखते हैं, यानी अपनी दृष्टि डालते हैं। तो वो अकेले एक जगह नहीं है, वो चार तरह से आप पर इफेक्ट डालने वाले हैं। तो यहाँ क्या क्या इफेक्ट डालेंगे? यहाँ पर शनिदेव सबसे पहले ये इफेक्ट डालते हैं कि आपको अपने पिता से संबंधित एक कष्ट दे देते हैं। वो कष्ट कैसे भी हो सकता है। कहने का मतलब हो सकता है दर्शकों आपको उनके साथ मनमुटाव रहे, हो सकता है आपकी और उनकी सोच ना मिले, हो सकता है कि आप उनसे कहीं दूर चले जाएं या हमेशा दूर रहें, हो सकता है वो आपको प्रेम तो बहुत अधिक करते हैं पर वो प्रेम दर्शा नहीं पाते। यही विषय आपके साथ भी है कि आप अपने मन की बात हो सकता है उनसे ना कह पाते हो। कुछ भी मान लीजिए, सच्चाई ये है कि शनिदेव यहाँ पिता से संबंधित कुछ कष्ट दे देते हैं। यही कारण भी है कि आप अपने बड़े बुजुर्गों को, अपने धर्म को, अपने धार्मिक स्थानों को कहीं ना कहीं आप एक शक की नज़र से देखते हैं। मैंने शक शब्द इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि आप हमेशा ही ये विषय में लगे रहते हैं कि क्या ये बातें सही हो रही हैं या गलत हो रही हैं, क्या धर्म अनुसार हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं, क्या यहाँ पर किसी पार्टिकुलर गुरु को ऐसा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्या धर्मी गुरु है या अधर्मी गुरु है। इस तरह की शंकाएं हमेशा दिमाग में चलती रहती हैं। इस तरह के प्रश्न आपके दिमाग में हमेशा उठते रहते हैं क्योंकि शनि नवम भाव में है। मैं तो यही कहूँगा दर्शकों आपको कि आपको यहाँ पर इन शंकाओं का समाधान ढूंढने की बजाय अपने कर्म क्षेत्र पर ध्यान देना चाहिए। कारण क्या है? क्योंकि शनि आपको यहाँ पर कर्म क्षेत्र में अच्छा सहयोग देने की कोशिश करते हैं। कहने का मतलब आपकी विल पावर बहुत अच्छी बनाते हैं, इच्छा शक्ति बहुत अच्छी बनाते हैं, आप अपने काम को बहुत अच्छे ढंग से करने की क्षमता रखते हैं। आप जो कमाते हैं वो कमाई भी आपको समय-समय पर बहुत अच्छा लाभ देती है। लेकिन मैं मानता हूं दर्शकों कि शनि नवम भाव में बैठने के कारण आपका पैसा जो है थोड़ा बीमारी पे ज़्यादा खर्च हो जाता है। दुर्घटनाएं कभी-कभी ऐसी हो जाती हैं जिसके कारण आपके इनकम में एक ह्यूज गैप आ जाता है। कहने का मतलब शायद नौकरी छूट जाए। यहाँ पर शनिदेव ना आपको एक स्वतंत्र विचार वाला व्यक्ति बताते हैं, यानी अगर आप नौकरी भी कर रहे हैं ना तो उसमें थोड़ी स्वतंत्रता तो मिल ही जाएगी। इसलिए मैं कभी-कभी लोगों से कहता हूँ कि आप यहाँ पर अपना कार्य क्यों नहीं करते हैं, नौकरी कर रहे हो तो थोड़ा बहुत और भी कोई कार्य शुरू कर दो जो आपकी नॉलेज के बेस पर हो, तो आपको इनकम हो जाएगी। क्योंकि नौकरी छूटने का कभी-कभी ना एकदम से खतरा बन जाता है यहाँ शनिदेव नवम भाव में बैठने के कारण। फिर एक लंबा गैप आ जाएगा, तो फिर कैसे करोगे? तो ऐसे में अगर कोई साइड बिजनेस चल रहा होगा ना, तो थोड़ा रिजल्ट अच्छा मिल जाता है। यहाँ पर शनिदेव आपको एक बहुत अच्छी नॉलेज देते हैं दर्शकों, वो ये कि आपको पढ़ाई लिखाई के अंदर उच्च शिक्षा ज़रूर देंगे, यानी high level knowledge, high level qualification. यानी जो व्यक्ति, जो विद्यार्थी पढ़ाई के रास्ते अपनी ज़िंदगी बनाना चाहते हैं और उनके शनि नवम भाव में बैठे हुए हैं, तो उनको हायर स्टडीज़ की तरफ ज़रूर बढ़ना चाहिए। यानी मास्टर्स, पीएचडी, फॉरेन एजुकेशन, ये सब जो आपकी काबिलियत अनुसार हो आपको ट्राई ज़रूर करना चाहिए। आप कंपटीशन भी क्रैक कर लेंगे और कभी-कभी तो आपको स्कॉलरशिप भी मिल जाती है, यानी खर्चा भी नहीं होता और रिजल्ट भी मिल जाता है, क्योंकि शनि नवम भाव में इस तरह का फ़ायदा तो देते ही देते हैं। यहीं पर शनि आपको एक बात कहते हैं कि आप कहीं ना कहीं अपनी मित्र मंडली से थोड़ा ज़्यादा सावधान रहिए, क्योंकि आप मित्र मंडली बनाते बहुत बड़ी लंबी चौड़ी हैं, यानी मित्रों की संख्या बहुत ज़्यादा है आपकी, लेकिन उन मित्रों के साथ जो आप समय व्यतीत करते हैं उसमें कोई बुराई नहीं है, पर उनके साथ मिलकर कार्य मत कीजिए, काम धंधा उनके साथ शुरुआत मत कीजिए। क्यों? क्योंकि आपको थोड़ा नुकसान हो सकता है। मेरा तो परामर्श आपको यही है, और आप ही बताइएगा क्या आपके साथ आपके जीवन में ऐसा हुआ। यहाँ पर शनिदेव वैवाहिक जीवन के अंदर एक बात बताते हैं कि शादी होने के बाद आपकी ज़िंदगी में थोड़ी सी तरक्की होती है, लेकिन आपका ससुराल पक्ष जो होता है, यानी इन लॉज की जो फैमिली होती है, उनके साथ कुछ ना ताना बनी चलती ही रहती है। यानी कोई कन्फ्यूज़न हो गई, कोई डिसरिस्पेक्टफुल वाली बात हो गई, कोई ऐसी बात हो गई जो आप उनसे कह नहीं पा रहे हैं या कह नहीं पा रही हैं, तो कुछ भी ऐसी बात है जो मन में ना एक मन मुटाव आ जाता है। शनि यहाँ पर ऐसा इफेक्ट देकर आपको अपने ससुराल पक्ष के साथ संबंधों में थोड़ा तनाव पैदा ही कर देते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर शनिदेव इस तरह से अपनी दृष्टियाँ डाल रहे हैं जिसके कारण वैवाहिक जीवन के अंदर पर्सनल लाइफ पर तो इतना इफेक्ट नहीं आता, पर रिलेटिव्स के साथ संबंधित थोड़ा सा गड़बड़ा देते हैं। एक बात कहूँगा दर्शकों यहाँ पर आप लोगों को कि शनि आपको एक बात कहते हैं यहाँ पर कि अगर आप किसी भी तरह की क्रिमिनल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं तो कृपया ना हो, क्योंकि शनि नवम भाव में चाहेंगे कि आप अपने धर्म को ही अपना कर्म मानें और उसी राह पर ही अपनी ज़िंदगी को आगे बिताने की कोशिश करें। यानी दो नंबर के काम से जितना दूर रहोगे उतना अच्छा है, नहीं तो उसके प्रभाव के कारण आपको कितना नुकसान उठाना पड़ेगा आप सोच भी नहीं सकते हैं। इसलिए मैंने बोला कि मित्र मंडली के साथ थोड़ा सावधानी पूर्वक कार्य कीजिए, क्योंकि वो आप लोगों के साथ बहुत सालों से हैं, वर्षों से हैं, तो कहीं आपको बरगला ना दें और आपको नुकसान ना दे दें। और वैसे भी पिता के साथ तो वैसे ही दूरी है, तो कोई बड़ा बुजुर्ग बताने वाला भी नहीं होता, तो सब कुछ अपने अनुसार ही सोचना पड़ता है, तो थोड़ी सी दिक्कतें इस तरह से शनिदेव यहाँ पर दे देते हैं। एक और बात भी है, यहाँ पर भाई बहनों के साथ भी कोई बहुत अच्छा संबंध तो बनाते नहीं है शनिदेव, आपका उनके साथ बहुत अच्छा सामंजस्य बनाने में दिक्कत करते हैं। तो कहने का मतलब यह है यहाँ पर आप अकेले हैं।
इसलिए अपने जीवन को अकेले सोचना पड़ता है, बनाना पड़ता है, प्लान करना पड़ता है, डिसीजंस लेने पड़ते हैं। आपके डिसीजन सिर्फ आपके होंगे। आप कितना ही किसी से एडवाइस मान लीजिए, आपको एडवाइस नहीं मिलेगी। तो आपको अपने अनुसार, अपने अनुभव के अनुसार, अपनी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव के अनुसार ही यहाँ पर डिसीजन लेने पड़ेंगे। तो इसलिए यहाँ पर शनिदेव आपको धीरे धीरे शनै शनै जीवन में आगे तो बढ़ाएंगे, पर आपके अनुभव अनुसार। तो अपने अनुभवों को भूलिएगा नहीं। कभी-कभी ऐसा भी होता है दर्शकों, यहाँ पर कुछ लोगों को जब कभी-कभी एकदम से तरक्की मिल जाती है ना, यहाँ पे बैठे हुए शनिदेव के कारण, नवम भाव के शनिदेव के कारण, तो वो सोचते हैं कि अब हम ही सब कुछ हो गए। बस ये समझो आपने एक छोटी सी बेवकूफ़ी कर दी अगर आपने ये सोचा तो। क्योंकि जैसे आप ऐसा सोचोगे ना कि आप ही सब कुछ हो, आप तुरंत कोई ऐसा डिसीजन लोगे जिसमें आपको लगेगा कि आपको तो नुकसान हो ही नहीं सकता। उसी पल आपकी ज़िंदगी के अंदर द्र्रिद्र् योग शुरू हो जाएगा। यानी शनिदेव नवम भाव में द्र्रिद्र् योग भी दे देते हैं। और जब द्र्रिद्र् योग बोल रहा हूँ ना, तो दरिद्रता का मुंह देखोगे तो कांप जाओगे अंदर से, क्योंकि यहाँ पर शनिदेव जिस तरह से आपको पहले धन दे रहे थे, वैभव दे रहे थे, सुख संपत्ति दे रहे थे, सोचो जब दरिद्र देंगे, दरिद्रता देंगे तो क्या हाल करेंगे आपका। इसलिए कह रहा हूँ कि थोड़ा सोच समझ के शांति से चलिए, ज़्यादा किसी पे भरोसा मत करिए, अपने अनुभव अनुसार चलिए, हर बात को बहुत डिटेल में देखिए और सबसे अच्छी बात, शनै शनै चलिए, आपको लाभ अवश्य होगा। शनिदेव बाकी अन्य भावों में बैठकर कैसा फल देते हैं, उन सब की वीडियोस के लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और कोई ग्रह बाकी अन्य भाव में बैठ के कैसे रिजल्ट्स देते हैं, सभी के वीडियोस का लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उन्हें भी देखिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि जैसा मैंने आपको बताया, क्या उसमें से कुछ आपकी ज़िंदगी में हुआ या आपने अनुभव किया, बताइएगा ज़रूर। Thank you so much.